हजारों फीट की गहरी खाई है इस शुलिंग की प्रमुप माननेता यह है कि इस शुलिंग में भगवान शुकान नील कंटेश्वा रूप आज भी मौजूद है आज भी यहाँ पर रावन एवं उनके पुर्वच समय पे जो है फूजा करने आते हैं आप गया की दूद का सिवलिंग के अशेक करते हैं तो जिस समया के इस्थीत रहते हैं तो तुरंत नीला होगा जैसे दूद को डालेंगे अभी सेक करेंगे तो उसमें तुरंत सी नीला पन अचाता है दूद का रंग जो सफेद होता है और दूद सच्मुच में नीला हो जाता है कई बार एक रिशी को आते हुए जाते हुए कई लोगों ने देखा निकलो निकलो यहाँ सी जल्दी नवस्कार बहुत स्वागते आपका अमारे इस खास पेशकश में मैं हूँ आपके साथ रितु ग्यान बने जरूर शिवलिंग के पत्थर में दूद को नीला करने वाला तत्व होगा लेकिन अगर ऐसा है तो रंग हर बार बदलना चाहिए और शिवलिंग पर जल भी तो चड़ता है तो उसका रंग क्यों नहीं बदलता तो क्या शिवलिंग चमतकारी है तो क्या उसका नाता महाबली रावर से है इन सवालों का जवाब पानी के लिए हमारी टीम जंगल में पहुँची और रहस्यों को सुलजाना शुरू कर दिया लेकिन रहस्य सुलजने की बजाए उलजने लगे उलजने उस रात से शुरू हुए जब हमारी टीम जंगल में पहुँची थी ये शिवलिंग क्या वागई सफेद दूद को नीला कर देता है चमकार होता भी है या सब आँखों का प्रहम है अब जो भी है राद के बाद ही कुछ पता चलेगा धाम तक पहुंचते देर हो चुकी थी खराब मौसम ने मुश्किल और बढ़ा लिए घने जंगल में राद के वक्त किसी का मिलना भी मुश्किल थी फिर चुक्चाप आग के सामने बैठ कर सुबह होने का इंतजार करने लगे इस अदभुत शिवलिंग का रहस्य सुलजाने के लिए हमारी टीम रायपुर से करीब धाई सो किलो मीटर दूर धमतरी के सिहवा इलाके में पहुंच गई थी सुबह होते ही शिवलिंग साफ नजर आने लगा था इतो वाकई एक प्राकृतिक शिवलिंग था आकार बेहत विशाल और पत्थर की तरह खुर्दुरा सब्तरिश्यों के इस पावंदरा और 36 गड़ के सिहावा से शुरू होने वाले दंड़कवन के बीचो बीच यह भगवान हिमा कोटेश्वर महादेव का स्वयम्भू शिवलिंग साड़े चार फिट के जमीन से निकले हुए इस स्वयम्भू शिवलिंग को लेकर कई चमतकारिक दावे किये जाते हैं लेकिन इस शिवलिंग की प्रमुप माननेता यह है कि इस शिवलिंग में भगवान शिव का नील कंठेश्वर रूप आज भी मौजूद है सागर मंतन के वक्त जब विश्व की उत्पती हुई तो उस विश्व को भगवान शिव ने पीकर अपने कंठ में रोक लिया और उसी वक्त से भगवान शिव नील कंठेश्वर के ला है कहते हैं कि सारेचार फिट के इस स्वैंबू शिवलिंग में भगवान शिव का वो नील कंठेश्वर रूप आज भी मौजूद है और सैक्डो लोग उस रूप को इस शिवलिंग में देखने के दावे भी करते है ये शिवधाम खुले आसमान के नीचे था न कोई दिवार न कोई चट बस हर तरफ घना जंगल और आबादी के नाम पर बस कुछ पुजारियों का परिवार जो अब शिवलिंग की पूजा की तैयारी में जुड़ गए थे जैसे ही शिवलिंग पर पानी गिराया जाने लगा हमारी टीम की निगाव वही जम गए पानी के रंग में कोई बतलाव नहीं दिखा नीचे बहरहा लाल रंग शिवलिंग पर लगे टीके का था फिर पुजारी ने बताया कि केवल दूद का रंग बदलता है आज भी अगर आप गईया की दूद का शिवलिंग पर अभिशेक करते हैं तो जिस समय आके वो इस्थीत रहते हैं तो तुरंत नीला हो जाते हैं लेकिन कैसे कोई क्यमिकल लोचा है पत्थर का असर है लोग कहते हैं ये चमतकार है शिवलिंग में महादेव का वास है जिनके नीले कंठ से दूद भी नीला पड़ जाता है नील कंठेश्वर रूप आज भी इसमें मौजूद है मानते हैं अगर ऐसी बात है तो महादेव का वास इसी शिवलिंग में क्यों बाकी जगों पर क्यों नहीं तो दावा है कि ये शिवलिंग युगों पुराना है तुरेता काल का है जिसे शिव के परमभक्त रावन भी पूछते थे आज भी यहाँ पर रावान एवां उनके पूर्वच समय पे पूजा करने आते हैं रावान की दादा जी पुलच से रिशी की जो पावन जो तपोवन है यहाँ से लगभग 12 किलोमेटर दूरी सिंगोला परवत परद्वे दिस्थीत है रामायन के मुताबिक त्रेता युग में दंडक वन पर रावन का ही राज था और रावन शिव के परमभक्त भी थे रावन की वजए से रामायन में दंडक वन का जिक्र कई बार किया गया हो सकता है जमतकार का ये दावा एक कहानी है तो शिवलिंग पर केवल दूद का ही रंग क्यों बदलता है पानी का क्यों नहीं अगर असर प्रसी केमिकल का है तो दूद का रंग हर बार बदलना चाहिए लेकिन ऐसा कभी कभार ही होता है लेकिन यह चमतकार होता कैसे? होता भी है या नहीं? ये परकने का वक्त अब आ गया परताल शुरू करने से पहले शिवलिंग को साफ किया गया ताकि शक की कोई गुणजाईश न रहे अगर कोई केमिकल या रंग होगा तो वो भी साफ हो जाएगा इस शिवलिंग से पूजा की सारी सामगरी हटाने के बाद अब इस शिवलिंग को हम पानी से दोर है पानी से शिवलिंग का अभिशेक किया जा रहा है अगर इस शिवलिंग की चटान पर किसी प्रकार का कोई कलर या रंग लगा हो तो पानी के साथ भी हो मिल जाएगा और पानी भी अपना रंग बदल देगा ताकि अगर किसी प्रकार का कोई कलर जो है वो अगर इस शिवलिंग पर लगा हुआ होगा तो वो इस कपड़े पर साफ तोर पर दिखाई देगा अब शिवलिंग पूरी तरह साफ था कोई भी सामगरी इस पर नहीं थी मान्यता के मताबिक जलाभिशेक के बाद शिवलिंग की पूजा की गई सबसे पहले हमने दूसरे लोगों से दूद डालने के लिए कह लेकिन रंग तो बिलकुल नहीं बदल तो क्यों दावा तो कुछ और था फिर हमारी टीम ने आजमाय शुरू की अब शिवलिंग पर हम लोग बूद डालेंगे दूसरे शिवलिंग का अभिशेक करेंग गयो देखते हिज क्या सही कि सफेद कलर का ये जो दूद है दूदिया ये जो दूद है वह सही में नीले रंग में बदलता है या जिसे लोग चमतकार कहते हैं वो हमारी आँखों के सामने हो रहा था देखिए अपने आप में अद्बूत है जैसे हम लोग इस शिवलिंग पर दूद डालते ही दूद अपने आप नीले कलर का हो जाता है साफ तोर देख सकते हैं कि दूद शिवलिंग पर पड़ते ही नीले कलर की हो जारा है लोग इस शिवलिंग पर हम लिगों नोगों पर से लूद डाला पर पूरे तरीके से निला हो गया बदेखे ओपर से सफेद डूत तरुटहगों नीचे जब लॉन जा रहा है तो अपने आप बिले किलर का हुझा इस भीड पात्र पर में में कुछ दूध बचा हुआ है थार में जो दूध बच वह सफेद डूधै घुड़ होता हैं लॉसी ते हैं दूध कर रहे हैं यह सट लोगों की आस्था का खयाल रखते हुए हमारी टीम इसे चमतकार बता रही थी लेकिन हमें तो यही पता करना था कि ये सब कैसे हो रहा है लोटे से गिरने वाला दूद जब शिवलिंग पर बहकर नीचे पहुचता है तो नीला कैसे हो जाता है कहीं रंग से जुड़ा ये चवरकार आँखों का ब्रहम तो नहीं हमने पड़ताल के नतीजे को फिर से परका ये शिवलिंग के पास दूद का अभीशेक होने के बाद जो दूद जमा है उसका कलर और इस तामरे का कलर देखिए कि देखिए अब मैं शिवलिंग पर दूद नहीं चड़ा रहा हूं ये नीचे जो है ये नीचे मैं दूद डाल रहा हूं तो ये दोनों जो है आप अंदाजा लगा सकते कि तामरे से जो सीधा दूद जो है जमीन पर गिर रहा है वो बिल्कुल सफेद है कि यहां पर नीले कि दूदया जैसा दूद का रहा होता है ठीक उसी तरीके से अब इस दूद में उपर से से ने च attempting नहीं वा रहा रहा हूं लोग लोगुझे है इस जो पुराना जो शो ओलें पर चड़ा हुआ जो पहले वाला दूद है उसमें हम सीधा प्रमरे से सपेद के दार को चोड़ हम अब भी पत्थर में किसी खास तरहे के तत्व से रासाइनिक क्रिया वाली बात पर डटे थी लेकिन धाम से जुड़े लोगों ने इसे सिरे से खारिज कर दी यह तो अब दूद डालेंगे तो पत्थर है चट्टान है तो हो सकते किस तरफे का केमिकल रियक्शन होता हो उससे दूद नीला हो जाता हो या कोई और अगर जैसे की पानी डाला जा तो नहीं क्योंकि यहां पर जो है सिर्फ है लिंक के लावा और चट्टान या एक भी पत् तो यह जो शिवलिंग है उसमें ऐसा कोई भी केमिकल नहीं है क्योंकि यह रावण के द्वारा पुलस रिशी के द्वारा या रावण के पूरे परिवार के द्वारा स्वमेव पूजी थै और यह लिंग सिद से भी थै अलंकि हमारी टीम ने भी शिवलिंग की सफाई की थी, कपड़े से भी पहुचा था, लेकिन फिर भी दूर का रंग कैसे बदल रहा था, शिवलिंग का रहस्य अब उलत चुका था चमतकार हमारी आखों के साबने हो रहा था, शिवलिंग पर दू चणने के बाद नीला हो रहा था, लेकिन इसके वज़ा क्या हो सकती है, दावा करने वालों ने कहा कि आप यूँ ही परिशान हो रहे हैं, ये सब शिवलिंग का ही चमतकार है, क्योंकि इसका नाता रावन और उसके पूरवजों से है, कहते हैं त्रेटा काल में इस शिवलिंग की पूजा करने के लिए रामन खास तोड़ से लंका से दंडक वन से आता था, हमारी टीम मानने को तयार नहीं थी, फिर हमें पता दिया गया, लोगों ने कहा कि आप वहां पहुंच जाए, चमतकार शिवलिंग तो अपना काम कर रहा था, दूद का रंग बदलते हुए हमारी टीम ने भी देखा, हमने कई बार कोशिश की, लेकिन नतीजा नहीं बतला, लोगों ने कहा कोशिश करने से चमतकार कम नहीं होगा, क्योंकि शिवलिंग का जुडाव शिव के परमभक्त रावन स कहानी के मताबिक रामान काल में दंडक वन लंकापती रावन के सामराज्ज का हिस्सा था, कहते हैं जंगल में रावन को एक अदभुत शिवलिंग मिला, शिव भक्त रावन उस शिवलिंग की पूजा करने लगा, बताया जाता है कि उसी साधना से रावन को कई शक्तियां ह हासिल हुई थी, दावे के मताबिक ये वही चमतकारी शिवलिंग है जिसकी घोज युगों पहले रावन ने की थी तो क्या शिवलिंग के इसी चमतकार ने रावन को आकर्शित किया था? लेकिन इस कहानी को हम कैसे मान लें, कैसे मान लें कि इस जगा का नाता कभी रावन से रहा है तो लोगों ने कहा आपको क्या चाहिए, सुबूत तो वो भी मौजूद है ये जो सिवलिंग है इससे पूर्व की ओर है एक सिंगोला प्रवत जहां पर जो है रावन की जो दादा है पुलच सिरशी जिनके वो पावन तपो भूमी है जहां पर उन्होंने अपने कुल की अधिश्ठात्री निकुम्बला की जो है कठोर तपश्या की है इस जंगल में रावन से जुड़ा इतना बड़ा साक्ष मौजूद है और दुनिया को पता भी नहीं ये कैसे हो सकता हमारी टीम ने एक बार और पूछा तो जवाब मिला कि सबूत आज भी मौजूद है आज भी वो विराजमान है और आज भी वहाँ निकुम्बला माता की पुलस्तरी से पूजा करते हैं अगर उस गुफा में जाये तो क्या सही में ऐसा कुछ दिखाई दे सकता है या हाँ अगर अभी हम गुफा की ओर चलते हैं और गुफा में जब प्रवेश करते हैं तो आप अपनी नेत्रों से देखना उसमें पूरा तक्त्रों की बहुत सारे आउसेस पड़ा हुआ हमने सोचा देखने में क्या हर्ज है साक्ष नहीं भी मिले तो हो सकता है कि कोई नई पौरानिक जगा ही दुनिया के सामने आ जाए हमें नहीं पता कि उपर पहाड़ पर कुछ मिलेगा भी या नहीं हो सकता है कि गावालों का दावा जूठा निकलिए लेकिन रहस्य सुल्जाने के लिए उस गुफा में जाना बेहत जरूरी था लेकिन चढ़ाई कदम दर कदम खतरनाक होती जा रही थी जमीन से करीब 16 फिट की उचाई पर ही पहाड है और इस पहाड की सच्छे उची चोटी परपॉर्शने के लिए हमें इस तरीके से जानवरों की तरह या स्पाइडर जिस तरीके से दिवारों पर चड़ता है ठीक उसी तरीके से चड़ाई करनी पढ़ रही है हमें दोनों पेरों और दोनों हातों का सहारा लेकर इस चटान पर इस खड़ी चटान पर हमें चड़ना पढ़ रहा है नीचे हजारों फिट गहरी खाई है और उपर सैक्डों फिट की उचाई पर हम इसी तरीके से इस चटान पर चड़ना है अगर ऐसे में हमारा एक गरत कदम इस चटान से फिसलता है तो हम सीधे हजारों फिट मीचे गहरी खाई में जा फिसलेंगे चढ़ाई के बाद अब उस गुफा को खोजना था जिसका नाता रावन से बताया जाता है कहते हैं उस जगा दैतियों की कुल देवी की अधुभुत प्रतिमा भी है जो अभी तक दुनिया की नजरों के सामने नहीं आई है गुफा की तलाश में हमारी टीम पहाड की सबसे उंची चोटी पर पहुँच गए जहां से दंडक वन का एक एक कोना दिख रहा था एक बार फिर नीचे की ओर जाना पड़ा टीम के साथ हाई लोगों ने बताया कि मन्जिल अब बेहत परीब है थोड़ा और खत्रा उठाने के बाद पहाड पर थोड़ा और सरकने के बाद एक गुफा का मुहाना हमारे सामने था वहीं पर जंगली जानवरों की गंदगी देखकर अंदाजा लग गया कि अंदर बहुत खत्रा है तो यह मुश्किलों और दिक्कदों का सामना करने के बाद हम लोग इस गुफा तक पहुचे जिसके चलते हुए जंगली जानवरों का खत्रा होने के बावजूत अब हम लोग इस गुफा से खाली आत वापीस नहीं लोट सकते डर काफी लग रहा है लेकिन इसके बावजूत हम लोगों ने इस गुफा के अंदर जाने का फैसला लिया है हमारे पास ये कपड़ा है और माचिस है हम लोग इस कपड़े को जलाकर इस आप को जलाकर इस गुफा के अंदर जाएंगे जंगली जानवर जो होते है वो आग से काफी डरते है ऐसे में इस आपके साहरे हम लो इस गुफा के अंदर बढ़ेंगे और अगर किसी प्रकार का कोई खत्रा हमें दिखाई देगा तो हम तुरंत ही इस गुफा से वापीस लॉट आएंगे यह आग हम लोगोंने जला लिया और इस अब आपको जला कर ही हम लोग इस गुफा के अंदर बढ़ेंगे कुछ नया पाने के जोश में हमारी टीम ने एक खत्रे को नजर अन्दाज कर दिया था हमारी टीम ने गुफा में जाने की एक और कोशिश की लेकिन इस बार खत्रे ने हमें खुद आगहा कर दिया अब हमारी टीम की हिम्मत जवाब दे चुकी थी मधुमक्षियों ने हमें डंक मारने की कोशिश की मधुमक्षियों से बचे तो अचानक एक आवाज गुफा के अंदर से आई कि भारी भरकम कोई जानवर पत्थरों के उपर चल रहा है और उस आवाज से डर के चलते हुए हम तुरंती गुफा के बाहर भागे और फिर उसके बाद हमने फिर से आग जलाई है अब इस गुफा के अंदर जानी की हिम्मत हमें नहीं है और अब इसके चलते हुए हम लोग यहीं से बापीस जो है बापीस कुटेश्वार खाम के लिए यहीं से हम लोग तुरंत निकलेंगे इतनी मेहनत के बाद नाकाम लोटने से हमारी टीम निराश थी कुफा में रावन से जुड़ी कोई निशानी मिलती भी या नहीं क्या पता जो बीद गया उसे क्या सोचने लेकिन शिवलिंग तो हमारी आँखों के सामने था जिसके चमतकार को तो हमने देखा भी था इस रहस्यो को सुलजाना अभी बाकी था दंड़क वन से निकल कर हमारी टीम रायपूर में दुग्द विज्ञान केंदर पहुँची वहां कई जानकारों से बात हुई सारी कहानी सुनने और देखने के बाद विशेशक्यों ने कहा कि आप पत्थर के पीछे पड़े हैं जबकि चमतकार तो दूद में था झ्रभी आपने पताया है कि जग्य के आप तौ लूड़ के बीच कि बीच में है और काफी दूर है तो continए आप भरह जाया है कि अजए तो उतकी दूद के अम्रीता भी पर था उसके बाद ते लगाता उसके अम्रीता बढ़ती जाएटे जासे तो इखराज बढ़ती है कि इन कारणों से क्योंकि उसमें बहुत ऐसे न्यूटिशियस माठीरियल होता है पूटी होता है उसमें बहुत साथ माइक्रोलिम्स की ग्रोथ होती है उनकी ग्रोथ होती है तो कहीं न कहीं यह सब चीज़े ही मिलके और उस स्टोन में उपस्थित किसी रग बदलना कोई चमतकार नहीं बलकी एक रासायनिक क्रिया का असर है लेकिन ये सारी बातें शिवलिंग पर दूद के रग बदलने के दावे को लेकर है इस बात का उन लोगों से कोई नाता नहीं है जो इस धाम में आस्था के साथ सिर जुकाते हैं क्योंकि उनकी आस्थ हर रंग हर तर्क से परेहुती यहार रुकर एक छोटे से ब्रेक के लिए